अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज जो है वो मैं Saytzeff product versus Hofmann product के साथ आई हूँ। हमारे पास हम लोग elimination reactions जब पढ़ते हैं for the Preparation of Alkene, तो उसमें हमारे पास होता ये है कि saytzeff product जो है वो हमें कहता है कि more stable Alkene जो है वो प्रिपेयर होगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल मेरे पास अगर जो है Alkyl हैलाइड है ये, ठीक है, इस Alkyl हैलाइड का मैं रिएक्शन करवाती हूँ किसके साथ, अल्कोहलिक KOH के साथ रिएक्शन करवाते हैं। अब इस Alkyl हैलाइड में हमारे पास ये वाला कार्बन जो है ये alpha कार्बन है और ये वाला कार्बन बीटा है, ये वाला कार्बन भी बीटा है। हम लोगों ने elimination reactions पढ़े हैं। elimination reactions में हमारे पास ये जो है ये alpha बीटा एलिमिनेशन होती है। Alpha बीटा एलिमिनेशन क्या है, यानी कि alpha कार्बन से हमारे पास एक ग्रुप निकलता है, ठीक है, वो हमारे पास Alkyl ग्रुप भी हो सकता है और वो हमारे पास क्या हो सकता है, OH हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी हो सकता है। और बीटा से हमारे पास क्या निकलना होता है, hydrogen निकलना होता है। जब हमारे पास ऐसा केस हो कि हमारे पास दो बीटा कार्बन मौजूद हों और दोनों के पास क्या मौजूद है, बीटा hydrogen मौजूद है, तो हमारे पास दो प्रोडक्ट्स जो होती हैं हम लोगों को मिलती हैं। चांस है हमारे पास कि हमारे पास दो प्रोडक्ट बने। अब देखें अगर हमारे पास इस कार्बन में से hydrogen निकलता है तो हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा C H three C H two sorry C H double bond, hydrogen एक निकल गया यहाँ से सी एच, और यहाँ से हमारे पास क्या निकला है, बी आर निकला, सी एच थ्री। ये हमारे पास पहला प्रोडक्ट बना, ठीक है। और दूसरा अगर हमारे पास इस कार्बन से निकलता है hydrogen तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ ऐसा होगा, C H three C H two C H double one C H two. ये सेकंड प्रोडक्ट बनता है हमारे पास। अब Saytzeff हमें ये कहता है कि ये जो है हमारे पास major है और ये जो है हमारे पास नहीं बनेगा, ये कम मिकदार में बनेगा जिसे हम बोलते हैं माइनर, ठीक है। Major है और क्योंकि ये स्टेबल है, ये मेजर है, ये ज़्यादा क्वांटिटी में बनेगा, ये हमारे पास 80% बनेगा, ये मेरे पास क्या बनेगा, 20% बनेगा। तो जो ज़्यादा स्टेबल अल्कीन है वही बनेगी यहाँ पर, वही ज़्यादा क्वांटिटी में होगी, और जो हमारे पास क्या होगी, लेस स्टेबल है वो माइनर होगी हमारे पास। अब मेजर अल्कीन या आप कह लो स्टेबल अल्कीन क्या चीज़ होती है? स्टेबल अल्कीन वो है that alkene is stable which has more alpha hydrogen. तो more stable alkene की पहचान है मोर alpha hydrogen, ठीक है। अब इस केस में देखें हमारे पास alpha hydrogen कितने हैं, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ठीक है, ये हमारे पास डबल बॉन्ड के साथ वाला जो कार्बन है वो alpha कार्बन है, इधर भी ये alpha कार्बन है, और इनके पास जितने hydrogen है वो बीटा hydrogen है, तो 3 यहाँ पर है, 3 यहाँ पर है, यानी कि 6 alpha hydrogen है, सॉरी alpha कार्बन के साथ alpha hydrogen है, तो यहाँ पर 6 alpha hydrogen मौजूद है। तो अकॉर्डिंग टू saytzeff rule ये स्टेबल अल्कीन है और ये बनेगा क्योंकि इसके पास alpha hydrogen का नंबर ज़्यादा है, ठीक है। तो saytzeff rule हमें कहता है कि more stable alkene बनना चाहिए, बनता है more stable alkene. फिर हम लोग डिसाइड करते हैं कि more stable alkene क्या होता है। More stable alkene वो होता है जिसके पास ज़्यादा नंबर में alpha hydrogen मौजूद होते हैं, ठीक। अब saytzeff product, ये हमारे पास saytzeff product है, ठीक है। saytzeff product तभी बनता है जब हमारे पास जो बेस है वो क्या इस्तेमाल हो, स्मॉल, छोटा बेस इस्तेमाल हो, तो उस केस में हमारे पास saytzeff rule जो होता है वो फॉलो होता है, हमारे पास saytzeff product बनता है, यानी कि more stable alkene बनता है। लेकिन स्टूडेंट्स होता क्या है, अगर हमारे पास bulky base इस्तेमाल हो, ठीक है, bulky base इस्तेमाल हो, तो उस केस में हमारे पास bulky base अब कौन कौन से हो सकते हैं, ये टर्शरी ब्यूट, ठीक है, ये टर्शरी ग्रुप लगा हुआ है, bulky ग्रुप है, तो सोडियम टर्शरी ब्यूट ऑक्साइड ये हो सकता है। इसी तरह से हमारे पास अगर अमाइन हो, उसके पास थ्री क्या हो, इथाइल ग्रुप लगे हो, ट्राई ट्राई इथाइल अमाइन, तो ये दोनों bulky क्या है, बेसिस हैं। In case of bulky bases students होगा क्या, जब अल्कीन बनना है, अभी फिर हमारे पास क्या है, दो यहाँ पर बीटा कार्बन है और दो टाइप के बीटा हाइड्रोजन है, ठीक है। तो अब हमारे पास in case of bulky bases Saytzeff rule follow नहीं होगा, more stable, stable alkene नहीं बनेगा, बल्कि होगा ये कि bulky जो बेस होता है, क्योंकि वो bulky होता है उसको जगह नहीं मिलती, उसको प्रॉपर, उसको stearic hindrence आती है। stearic hindrence की वजह से वो उस वाले हाइड्रोजन को पिक करता है जो उसके लिए आसानी हो कि वो आसानी से उसको पिक कर ले, stearic hindrence कम से कम उस पर लगे और वो आसानी से हाइड्रोजन को पिक कर ले। अब bulky base यहाँ पर हमारे पास क्या है, सी एच थ्री है, इस साइड पे देखें सी एच टू है और साथ में एक ये मिथाइल लगा हुआ है, मतलब कि ये असल में अच्छा खासा क्या है, stearic hindrence है। एक साइड पे इसके क्या है, Alkyl है, दो साइड पे हाइड्रोजन है। तो bulky base जो होता है वो इस चीज़ को प्रेफर करता है कि जो आसानी से अवेलेबल हाइड्रोजन है उसको पिक करे। तो bulky base जो है वो इस वाली हाइड्रोजन को पिक करेगा बजाय के इसको, ठीक है, इसको पिक करने की बजाय इसको प्रेफर करेगा, जिसके नतीजे में जो प्रोडक्ट बनेगा वो हमारे पास ये वाला प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। ये हमारे पास less stable है, ठीक है, बट major, major होने का म-, म-, मतलब हरगिज़ ये नहीं होगा कि वो stable भी होगा, ठीक है। बस मसला ये हुआ है कि bulky base ने stearic hindrence की वजह से उसने कोशिश की है कि मैं उस हाइड्रोजन को पिक कर लूँ जो आसानी से अवेलेबल हो, बजाय इसके कि मैं इन इस bulky ग्रुप में घुस के हाइड्रोजन को पिक करूँ। तो इस वजह से वो अगर उसको, अ, आसानी से जो हाइड्रोजन मिलता है उसके बाद लेने के बाद बेशक less stable alkene बने तो वो less stable alkene बना देगा। हाँ, अगर वो आसानी से हाइड्रोजन पिक करने के बाद भी ऐसा अल्कीन बन रहा है कि वो more stable है तो इट्स ओके, हम लोग हमेशा ये नहीं कहते कि इसने less stable alkene ही देना है, कंडीशन है। हो सकता है कि अगर वो हाइड्रोजन को पिक करे, इजी हाइड्रोजन को पिक कर ले और उसके बाद more stable alkene बन जाए, तो ये मुमकिन है, ठीक है। तो बात सिर्फ ये है कि ये मेजर वो वाला अल्कीन देता है जहाँ से हाइड्रोजन को पिक करना इजी हो, ठीक। तो ये सारा मसला है किसकी वजह से, ये stearic hindrance की वजह से होता है, ठीक है। तो ये जो हमारे पास प्रोडक्ट बना है इसको हम बोलते हैं Hofmann product, ठीक है। तो Hofmann product, Hofmann product सिर्फ और सिर्फ stearic hindrence को अवॉइड करने के लिए बनता है, ठीक है। और जो हमारे पास है saytzeff, वो more stable alkene बनाने के लिए बनता है, ठीक है स्टूडेंट्स। ये Alkyl हैलाइड है। इसी तरह से अगर हमारे पास डी हाइड्रोजनेशन ऑफ, हम लोग क्या डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल करें तो स-, तब भी हमारे पास सेम रूल क्या होगा, अप्लाई होगा। saytzeff अगर पॉसिबिलिटी है कि मोर देन वन अल्कीन बने तो saytzeff जो है वो रूल फॉलो होगा और more stable alkene जो होगा वही प्रोड्यूस होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।